आज हम लोग बात करेंगे कि best free password manager कौन सा है 2021 के लिए, और बात करेंगे Bitwarden के free version के बारे में डिटेल्ड में। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैंने password manager के बारे में बहुत बात करी है, best password manager का video भी बनाया है, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। आज हम लोग बात करेंगे best free password manager के बारे में कि फ्री में कौन सा password manager अच्छा है, कौन से password manager आपको यूज़ करना चाहिए। तो फ्री में जितना मैंने रिसर्च किया है, तीन ऑप्शन यहाँ पर हमारे पास अवेलेबल है। पहला है lastpass. Now lastpass यहाँ पर एक अच्छा password manager हुआ करता था फ्री में। यहाँ पर ये लोग रिसेंटली 16 मार्च 2021 से एक नई कंडीशन ले आए हैं जिसमें डिवाइस टाइप सिर्फ एक ही रहेगा, वन डिवाइस टाइप रहेगा फ्री में। मतलब या तो मैं उसको डेस्कटॉप में यूज़ कर सकता हूँ या फिर मैं उसको मोबाइल में यूज़ कर सकता हूँ। मोबाइल में मैं बहुत सारे मोबाइल में एक साथ यूज़ कर सकता हूँ, डेस्कटॉप पे यूज़ कर रहा हूँ तो डेस्कटॉप पे मैं बहुत सारे डेस्कटॉप पे यूज़ कर सकता हूँ, जैसे इसमें लिखा है। तो ये जो सिलेक्शन रहेगा ये मुझे पहले सिलेक्ट करना पड़ेगा, और एक बार यहाँ पर अगर आपने इसको सिलेक्ट कर दिया तो सिर्फ आप लोग इसको तीन टाइम्स चेंज कर सकते हो। मतलब कंप्यूटर पे यूज़ कर रहे हो, देन मोबाइल डिवाइस पे यूज़ कर रहे हो, तो एक बार अगर आपने स्विच कर लिया तो ऐसे मैक्सिमम सिर्फ तीन बार इसको चेंज कर सकते हो पूरे लाइफ टाइम में, दैट्स इट। तो lastpass को मैं फ्री के लिए यहाँ पर ज़्यादा रिकमेंड नहीं कर पाऊँगा इस एक कंडीशन की वजह से। अगला है हमारे पास nordpass. nordpass पे जब हम लोग आते हैं तो यहाँ पे अनलिमिटेड पासवर्ड सेव कर सकते हैं, दैट्स गुड। लेकिन जब यहाँ पर हम लोग डिवाइसेस पे आते हैं तो ये सिर्फ एक ही डिवाइस पे एक्टिव रहेगा। मतलब अगर मैं इसको मोबाइल पे यूज़ कर रहा हूँ तो ये मोबाइल पे एक्टिव रहेगा, देन अगर मुझे डेस्कटॉप पे यूज़ करना है तो पहले मुझे मोबाइल से लॉग आउट करना पड़ेगा, देन डेस्कटॉप पे वो लॉगिन होगा। तो एक ही डिवाइस पे वो एक्टिव रहेगा। तो अगर आप लोग एक डिवाइस पे यूज़ करते हो सिर्फ तो इसको देख सकते हो। उसको हम लोग कितनी भी बार चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे एज सच कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि सिर्फ तीन बार ही चेंज कर सकते हो। जब भी आपको यूज़ करना है आप लोग कर सकते हो, लेकिन हर बार यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना पड़ेगा एंड दूसरे डिवाइस से वो ऑटोमेटिकली लॉक्ड आउट हो जाएगा जब जैसे ही हम लोग उस पर लॉग इन करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मोबाइल पे खुला है, मोबाइल से मैंने यहाँ पे डेस्कटॉप पे खोल दिया उसको, तो डेस्कटॉप पे तो खुल जाएगा लेकिन मोबाइल से लॉग आउट हो जाएगा। अब बात करते हैं हम लोग Bitwarden के बारे में। अब मैं यहाँ पर Bitwarden का डिटेल्ड रिव्यू आपको देने वाला हूँ। Bitwarden is one of the best free password managers out there, तो मैं इसका डिटेल्ड रिव्यू दूंगा और इसका डिटेल्ड आर्टिकल भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, आप लोग चाहे तो जाके और पढ़ सकते हैं इसके बारे में। तो अगर मैं इसकी प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो जैसे यहाँ पर हम लोग आते हैं, ये रही इसकी इंडिविजुअल प्राइसिंग। यहाँ पर आपको फ्री फॉर एवर मिलता है और फ्री में हमें क्या क्या मिल जाता है, ये अनलिमिटेड डिवाइसेज है। यहाँ पर डिवाइस पे कोई लिमिटेशन नहीं है, जितने डिवाइसेज यूज़ करने हैं आप लोग कर सकते हो। जीरो नॉलेज इंक्रिप्शन है, अनलिमिटेड डिवाइस टाइप्स है, अनलिमिटेड वॉल्ट आइटम्स है, मतलब जितना आपको जो पासवर्ड सेव करने हैं कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। एंड सारी चीज़ें यहाँ पे सेव कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको फ्री प्लान में यहाँ पर मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छा है। अब फ्री प्लान में हमें क्या नहीं मिलता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आपको एनक्रिप्टेड स्टोरेज का ऑप्शन नहीं देखने को मिलता है, एडिशनल टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के कुछ ऑप्शन है जो नहीं मिलते हैं, प्रायोरिटी सपोर्ट नहीं है और डेटा ब्रीच रिपोर्ट्स भी आपको नहीं देखने को मिलती है इनके फ्री वाले प्लान में। सिक्योरिटी की बात करूँ तो यहाँ पर आपको जीरो नॉलेज एनक्रिप्शन मिल जाता है, डेटा ब्रीच रिपोर्ट्स है लेकिन वो पेड प्लान के लिए, ओपन सोर्स है, और यहाँ पर आपको टू स्टेप लॉगिन भी मिल जाता है, टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन भी मिल जाता है ऑथेंटिकेटर ऐप के थ्रू, और ईमेल के थ्रू भी आप लोग ओटीपी ले सकते हो। और जो बाकी ऑप्शन है यूबी की का, डीओ का और ये सारी चीज़ें आपको एट प्रेजेंट नहीं मिलती है इनके फ्री वाले प्लान पर। सिक्योरिटी ऑडिट्स की बात करूँ तो इन्होंने क्योर 53 के थ्रू सिक्योरिटी ऑडिट्स करवाए हैं। एंड अच्छी बात यह है कि इन्होंने 2020 में भी करवाया था और 2021 में भी करवाया है और उससे पहले 2018 में भी कराया था। तो ये चीज़ देख के काफ़ी अच्छा लगता है जब एक कंपनी रेगुलरली अपने सिक्योरिटी ऑडिट्स करवाते हैं। तो यूज़र इंटरफेस की बात करूँ तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे वेब इंटरफेस पे लॉगिन करोगे आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिलेगा। थोड़ा पुराने टाइप का है, थोड़ा ओल्ड इंटरफेस है, but it is easy to use. बहुत ज़्यादा मॉडर्न इंटरफेस मुझे इनका नहीं लगा है, ठीक ठाक सा इनका इंटरफेस है। आप लोगों को इस टाइप का यहाँ पर इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। एंड जो इनका ब्राउज़र एक्सटेंशन है वो आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाएंगे। इट इज़ गुड, ठीक है, बहुत ज़्यादा मॉडर्न अगेन ब्राउज़र एक्सटेंशन भी नहीं है, but it can get the job done, easy to use है। ऑथेंटिकेटर ऐप की तरह भी आप लोग यहाँ पर इसको यूज़ कर सकते हो। ऑथेंटिकेटर की ये जो दिख रही है, लेकिन उसके लिए आपको प्रीमियम वर्जन यूज़ करना पड़ेगा। मैं वैसे भी यूजुअली ये रिकमेंड करूँगा कि आप लोग एक सेपरेट ऑथेंटिकेटर ऐप यूज़ करो instead of using a password manager as an authenticator app itself. Devices की बात करूँ तो ये काफ़ी सारे डिवाइसेस के लिए अवेलेबल है। विंडोज़, मैक, लिनक्स के लिए यहाँ पर अवेलेबल है। वेब ब्राउज़र में भी बहुत सारे वेब ब्राउज़र्स के लिए अवेलेबल है। गूगल क्रोम, फायरफॉक्स में तो है ही है, साथ में विवाल्दी, ब्रेव और टॉर ब्राउज़र के लिए भी ये अवेलेबल है। तो काफ़ी सारे यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। मोबाइल ऐप्स में भी है, कमांड लाइन के लिए भी है और वेब वॉल्ट भी यहाँ पर एक्सेस कर सकते हो आप लोग। तो डिवाइसेस में यहाँ पर कोई कमी नहीं है। पासवर्ड जनरेटर की बात करूँ तो वो आपको इनके एक्सटेंशन में दिखाई देता है। जैसे यहाँ पर हम लोग जाते हैं, यहाँ पे जनरेटर का ऑप्शन आ जाता है, यहाँ से हम लोग पासवर्ड्स को जनरेट कर सकते हैं। पासवर्ड हिस्ट्री देख सकते हैं कि क्या पासवर्ड आपने जनरेट किए हैं। पास फ्रेज का भी ऑप्शन है, सो दैट इज गुड. यहाँ पर कुछ सेटिंग्स है जिसको हम लोग डिफाइन कर सकते हैं कि हमें किस तरह का यहाँ पे पासवर्ड चाहिए। और अगर आपको और डिटेल में जानना है कि इसको कैसे यूज़ करना है तो Bitwarden का एक डिटेल्ड हाउ टू गाइड बना के रखिए मेरे दूसरे चैनल के ऊपर, वो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। वहाँ पे पूरी तरीके से एक्सप्लेन किया है कि Bitwarden को डेस्कटॉप पे कैसे यूज़ करना है स्टेप बाय स्टेप और मोबाइल डिवाइसेस पे कैसे यूज़ करना है स्टेप बाय स्टेप, वो भी आपको मिल जाएंगे दूसरे चैनल के ऊपर। मोबाइल ऐप्स की बात करूँ तो ईजी टू यूज़ है और यहाँ पर आपको बायोमेट्रिक के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं। ऑटोफिल की बात करूँ तो यहाँ पर आपको ऑटोफिल का ऑप्शन मिल जाता है एंड कभी कभार वो काम नहीं करता है, उस केस में यहाँ पर हमें जाना पड़ता है इधर और इस पर यहाँ पे क्लिक कर देना पड़ता है तो वो ऑटोफिल यहाँ पे कर देता है। कभी कभार इनका ऑटोफिल में ग्लिचेस आ जाते हैं। स्टोरेज की बात करूँ तो इनके free version में आपको स्टोरेज के ऑप्शंस नहीं मिलते हैं। हालांकि अगर आपको एनक्रिप्टेड स्टोरेज चाहिए तो आप लोग मेरा बेस्ट फ्री क्लाउड स्टोरेज वाला वीडियो देख सकते हो, आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। वहाँ पर मैंने बताया कि फ्री में एनक्रिप्टेड क्लाउड स्टोरेज आपको कौन कौन प्रोवाइड करा रहे हैं। इंपोर्ट एक्सपोर्ट की बात करूँ तो Bitwarden is one of the best when it comes to import. यहाँ पर आपको इतने सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं इंपोर्ट करने के लिए, मतलब जो password managers है, जो पॉपुलर password manager है, जैसे वन पासवर्ड हो गया, डैशलेन हो गया, लास्ट पास हो गया, उन सब के तो ऑप्शंस है ही। साथ में पुराने वाले जो वन पासवर्ड है उसके भी ऑप्शन है, आवाज़ पासवर्ड्स के ऑप्शन है। टोटल यहाँ पर पचास ऐसे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। जोहो वॉल्ट भी है, रिमेंबर बियर भी है, तो बहुत सारे यहाँ पर आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं इंपोर्ट करने के लिए। इंपोर्ट में it is one of the best, दूसरा कोई password manager नहीं है जिसमें इंपोर्ट के इतने सारे ऑप्शंस दे के रखे हो। एक्सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर आप लोग जेसन और सीएसवी में इसको एक्सपोर्ट कर सकते हो अगर आपको इन केस दूसरे password manager पे शिफ्ट होना है तो। ना इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, मैं एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा कि मुझे इस वीडियो के लिए किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है, ना Bitwarden ने ना किसी और password manager ने। अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो आप लोग मुझे सपोर्ट कर सकते हो। मेरे नीचे दिए गए लिंक से परचेज़ करके अगर आपको कुछ परचेज़ करना है तो वो आपको मेरे एफिलिएट लिंक्स नीचे मिल जाएंगे। उससे मुझे हेल्प मिलती है कि मैं इस तरह के यहाँ पे वीडियोज़ बना पाऊँ। So thank you so much अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करते हैं तो थैंक यू। अब बात करते हैं हम लोग इसके सपोर्ट की, Bitwarden के सपोर्ट की। यहाँ पर आपको ईमेल सपोर्ट मिल जाता है इनके free version पे, जिस पे यूजुअली एक से दो दिन के अंदर आपको रिप्लाई मिल जाते हैं। अगर पेड वर्जन लेते हो तो लाइव चैट सपोर्ट भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। ट्विटर पे they are very very active, तो अगर आपको ज़्यादा जल्दी रिस्पॉन्स चाहिए तो ट्वीट करके देख लेना, शायद से आपको ज़्यादा जल्दी रिस्पॉन्स मिल जाए on Twitter. Types of data storage की बात करूँ तो यहाँ पर आपको लॉगिन, आप लोग अपने पासवर्ड्स को सेव कर सकते हो, जो भी आपकी लॉगिन आईडीज़ है उसको यहाँ पे सेव कर सकते हो। कार्ड डिटेल्स को यहाँ पे सेव किया जा सकता है। आइडेंटिटी है, अगर आपको कुछ आइडेंटिटी वगैरह सेव करनी है तो वो हम लोग सेव कर सकते हैं। सिक्योर नोट है, अगर आपको यहाँ पे कुछ नोट्स वगैरह डाल के सेव करना है तो उसके भी ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। देन एडिशनल डिटेल्स की बात करूँ तो यहाँ पर हम लोग कुछ नोट्स भी डाल सकते हैं और कस्टम फील्ड्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको कुछ सिक्योरिटी क्वेश्चंस वगैरह डालने हैं तो हम लोग यहाँ पे कस्टम फील्ड्स का यूज़ कर सकते हैं। कस्टम फील्ड्स के ऊपर भी कैसे इसको यूज़ करना है उसके लिए उसका भी वीडियो बना हुआ है दूसरे चैनल के ऊपर, आप लोग चाहे तो देख सकते हैं कस्टम फील्ड्स के बारे में और जानने के लिए। देन यहाँ पर आपको पासवर्ड हिस्ट्री भी देखने को मिल जाती है। पहले ये लोग पासवर्ड हिस्ट्री नहीं बताते थे, मतलब अगर बाय डिफॉल्ट या फिर अगर गलती से मैंने पासवर्ड अपडेट कर दिया या फिर मुझे ये जानना हो कि पहले का पासवर्ड क्या था तो वो भी यहाँ पर आपको मिल जाता है। फॉर एग्जांपल ये एक एंट्री है, तो यहाँ पर जैसे मैं क्लिक करूँगा तो पासवर्ड हिस्ट्री, मतलब मैंने इसको यहाँ पर एक बार अपडेट किया है अपने पासवर्ड को। तो अब अगर मुझे पुराना वाला पासवर्ड देखना है तो मुझे ये दिख जाएगा, मैंने यहाँ पे क्लिक किया, ये रहा मेरा पुराना वाला पासवर्ड। तो पासवर्ड हिस्ट्री भी आपको Bitwarden के free version में मिल जाती है, which is very good. Bitwarden send भी यहाँ पर आपको मिल जाता है, जिसके थ्रू आप लोग पासवर्ड्स को शेयर कर सकते हो सिक्योरली। Bitwarden सेंड के ऊपर अगेन मैंने डिटेल्ड वीडियो बना के रखा है, वो आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा। तो अगर आपको पासवर्ड्स वगैरह शेयर करने रहते हैं सिक्योरली तो आप लोग Bitwarden सेंड का यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, वो भी आपको फ्री में मिल जाता है। अब इससे पहले मैं इसके प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बताऊं, अगर आपको अभी तक का ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप जरूर दे दीजिएगा, it really helps me a lot. अब अगर मैं इसके प्रोज के बारे में बात करूं तो सबसे पहला प्रो यही है कि ये फ्री है, फ्री में आपको काफ़ी सारे फीचर्स दे देता है। इसकी सिक्योरिटी काफ़ी अच्छी है, यहाँ पर आपको जीरो नॉलेज एनक्रिप्शन मिल जाता है, ओपन सोर्स भी, ऑडिट्स भी कराए हुए हैं, काफ़ी एस्टैब्लिश्ड प्लेयर है password manager की फील्ड में, so that's good. Custom field के ऑप्शंस मिल जाते हैं, पासवर्ड हिस्ट्री है और Bitwarden सेंड भी आपको इनके free version में मिल जाता है। अब अगर मैं इसके कुछ कॉन्स के बारे में बात करूं तो जो इसका इंटरफेस है वो मुझे थोड़ा पुराना लगा है, it is easy to use और मेरा ट्यूटोरियल देख लोगे आप लोग दूसरे चैनल पे तो और इसको आसानी से यूज़ कर लोगे। लेकिन ठीक है, इसको थोड़ा मॉडर्न किया जा सकता है। जैसे अगर मैं वन पासवर्ड वगैरह यूज़ कर रहा हूँ या फिर डैश लेन यूज़ कर रहा हूँ या फिर नॉट पास यूज़ कर रहा हूँ, उसके बाद मैं Bitwarden पे आता हूँ तो मुझे ये थोड़ा पुराना लगता है। अगला जो इसका कॉन है वो ये है कि अनआइडेंटिफाइड लॉगिन्स को ये प्रिवेंट नहीं करता है। मतलब अगर मैंने इसको एक आईपी से यहाँ पे लॉगिन किया एंड देन मैंने दूसरे आईपी से उसको लॉगिन किया तो ये मुझे ईमेल पे तो नोटिफाई कर देता है, लेकिन ये मुझे उसको रेस्ट्रिक्ट नहीं करता है। फॉर एग्जांपल मैंने इंडिया की आईपी से लॉगिन किया, देन मैंने अपनी आईपी चेंज कर दी यूएस की, फिर मैंने लॉगिन किया, वो मुझे लॉगिन का एक्सेस दे देगा अगर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ऑन नहीं है तो। यूजुअली जो बाकी password managers होते हैं, मैंने बहुत सारे password manager यूज़ करे हैं, तो वो प्रिवेंट कर देते हैं उस टाइम पे, वो ईमेल पर एक ओटीपी भेजते हैं। यहाँ पर आपको ईमेल तो आता है लेकिन ओटीपी नहीं आता है, वो उसको ब्लॉक नहीं करते, वो एक्सेस दे देते हैं, बस आपको यहाँ पे नोटिफाई कर देते हैं। तो अगर आप लोग Bitwarden यूज़ कर रहे हैं तो टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन ज़रूर याद से ऑन कर लीजिएगा। फिर यहाँ पर इंपोर्ट ऑप्शंस तो है, लेकिन वो सिर्फ वेब वॉल्ट पे ही आप लोग कर सकते हो, एक्सटेंशन या फिर मोबाइल ऐप्स पे इसको इंपोर्ट नहीं कर सकते हो। अगर आपको दूसरे password manager से इंपोर्ट करना है तो उसका ऑप्शन सिर्फ वेब वॉल्ट के ऊपर है। देन ऑटोफिल इनका अच्छा है, लेकिन कभी कभार उसमें मुझे ग्लिचेस फील करने को मिले हैं। So what's the bottom line? I think Bitwarden is one of the best free password manager out there. Free में इससे अच्छा कोई नहीं है। अगर आपको फ्री में password manager यूज़ करना है, अगर आप लोग पहला password manager यूज़ कर रहे हो, आपको पैसे इन्वेस्ट नहीं करने हैं, यूज़ करके देखना है, ट्राई करके देखना है कि एक्चुअल में इसकी रिक्वायरमेंट है कि नहीं है। आपको रिक्वायरमेंट तो है ही, आज की डेट में सबको पासवर्ड, सबके पास password manager होना चाहिए। तो आप लोग Bitwarden यहाँ पे यूज़ करो, फ्री में काफ़ी अच्छा है। और अगर आप लोग डेवलपर हो, आपको अपने password manager अपने सर्वर पर होस्ट करना है तो Bitwarden के थ्रू आप लोग वो भी कर सकते हो। तो यूज़ करो Bitwarden को फ्री में, it is one of the best out there. Maximum लोगों को यहाँ पे paid password manager की शायद से रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, और जो मेरे जैसे टेकी है उन्हीं को रिक्वायरमेंट रहेगी। जो मैक्सिमम लोग हैं, जो जनरल पब्लिक है, उनको यहाँ पे paid password manager की रिक्वायरमेंट एट स्टार्टिंग नहीं रहेगी, वो लोग फ्री में Bitwarden का यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपको लगता है उसकी रिक्वायरमेंट है तो देन आप लोग अपग्रेड कर लीजिएगा, या फिर, अ, दूसरे password manager पे भी शिफ्ट कर सकते हैं, जैसे कि वन पासवर्ड। मैं खुद पर्सनली वन पासवर्ड का यूज़ करता हूँ, उसका रिव्यू आपको आई बटन के ऊपर मिल जाएगा, चाहे तो वो भी जाके देख सकते हैं। So that's all for this one. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो उसको थम्स अप दे दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। And I will see you guys in the next one. Good bye.